वीडियो के सेकंड पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम जानने जा रहे हैं विज्ञान और धर्म ग्रंथ पुराण की नहीं बनती है, ये एक दूसरे से मेल नहीं खाते हैं, कैसे और क्यों। चलिए वन बाय वन हम समझते हैं। ग्रंथ पुराण कहते हैं, पुराणों में लिखा है इंसान की लंबाई सतयुग में 32 फीट होती थी, त्रेता युग में 21 फीट होती थी, द्वापर युग में 11 फीट होती थी, ठीक है। लेकिन विज्ञान कहता है आज साइंटिस्ट को खुदाई के दौरान मानव कंकाल मिले हैं, पूरे खोपड़ी से लेकर पैर तक। वे सब हैं आज से चालीस हज़ार सालों पुराने, उनतीस हज़ार सालों पुराने, तेईस हज़ार साल पुराने, तीस हज़ार साल पुराने। उनकी हाइट है पाँच फुट पाँच इंच, पाँच फुट नौ इंच और छः फुट एक इंच। और जबकि आज से पाँच हज़ार साल पहले द्वापर युग था, पुराणों के हिसाब से उस युग में ग्यारह फीट इंसान की लंबाई हुआ करती थी। यह कैसे संभव है? अगर ग्यारह फुट इंसान होते थे उस समय तो उनके कंकाल भी ग्यारह फुट, दस फुट, नौ फुट मिलने चाहिए थे खुदाई के दौरान। इसलिए विज्ञान मानता है और कहता है ग्रंथ पुराण में गड़बड़ी की गई हमारे इतिहास में और पास्ट समय में। चलिए सेकंड एग्जाम्पल समझते हैं। दूसरा उदाहरण है, पुराणों में लिखा है सतयुग में एक लाख सालों तक इंसानों की उम्र थी, त्रेता युग में दस हज़ार सालों तक इंसानों की उम्र थी और द्वापर युग में एक हज़ार साल तक इंसानों की उम्र थी। पर विज्ञान कहता है यह असंभव है, बिल्कुल असंभव है। कैसे, मैं बताता हूँ। द्वापर युग में एक हज़ार साल तक उम्र थी इंसानों की, ठीक है। पर जब महाभारत हुई तब अभिमन्यु 25 वर्ष का था और उसके पिता अर्जुन जो कि 50 वर्ष के थे और अर्जुन की माँ माता कुंती 75 वर्ष की थी, ठीक है। और युद्ध जीत के बाद अर्जुन का बड़ा भाई अर्जुन का बड़ा भाई युधिष्ठिर राजा बना। तब उसकी माँ कुंती और गांधारी और धृतराष्ट्र राजकार्य से संन्यास लेकर जंगल में आश्रम में चले गए रहने के लिए, बाकी का जीवन बुढ़ापा काटने के लिए। और कुछ साल बाद वे मर गए। पांडवों को इसकी खबर मिली और यह खबर सुनकर पांडवों ने भी संन्यास लेकर स्वर्ग को जाने का फैसला किया कैलाश पर्वत के माध्यम से। और विज्ञान साइंस के कैलकुलेशन के हिसाब से माता कुंती जब मर गई थी उस समय उनकी उम्र पंचानवे से सौ वर्ष की थी, 95 या मे बी 100। और सेम गांधारी और धृतराष्ट्र की उम्र भी लगभग पंचानवे और सौ वर्ष की थी। एक और हम उदाहरण देखते हैं, त्रेता युग में रामायण काल में दस हज़ार सालों तक इंसानों की उम्र थी, दस हज़ार सालों तक इंसानों की उम्र, ठीक है। राम युद्ध जीत के बाद, मतलब जब राम युद्ध जीत गए थे तो राम राजा बने। राम राजा बनने के बाद तो राम की माँ कौशल्या और राम की सौतेली माँ कैकई और सुमित्रा, ये सब महल से संन्यास लेकर जंगल चले गए अपना बुढ़ापा काटने भगवान की भक्ति करके। यहाँ भी विज्ञान की गणना कहती है 110 और 120 साल, 110 और 120 साल की उम्र की थी राम की माँ। और साइंस कहता है उस समय भगवान को छोड़कर आम इंसानों की उम्र दस हज़ार सालों तक होना यह बिल्कुल असंभव है, क्योंकि आम इंसान का शरीर एक समय के बाद बूढ़ा हो जाता है, सेल्स मरने लगते हैं, इंसान की कोशिकाएं बूढ़ी होने लगती हैं और बूढ़ा होने के बाद इंसान लंबे समय तक नहीं जी सकता, उसकी मृत्यु होना तय है। जैसे पेड़ एक समय आने पर फल देता है, फिक्स है, एक समय आने पर सूख जाता है, ये भी फिक्स है, और एक समय आने पर लकड़ी बन जाता है, कीड़े लग जाते हैं, नष्ट हो जाता है। सेम ऐसे ही आम मनुष्य का बुढ़ापा आने के बाद वह लंबे समय तक, हजारों सालों तक नहीं जी सकता, उसका मरना तय है। इसलिए पुराने युग में भी इंसान 100, 120, 130 सालों की उम्र के, मतलब उनकी इतनी उम्र होती थी और इतने जीते थे, कोई हज़ारों लाखों साल तक की उम्र नहीं थी। तीसरा हम एग्जाम्पल देखते हैं। पुराणों में लिखा है 4,32,000 दिया है कलयुग के अंत को, लेकिन वैज्ञानिक 2050 और 2060 में मानव जाति का अंत देख रहे हैं पूरी तरह से, और इसीलिए तो वे जोर शोर से दूसरे ग्रह पर जीवन देख रहे हैं, पानी सर्च कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है अर्थ को अब बचाना असंभव है। कैसे, चलिए देखते हैं। हम अर्थ पर जगह और जंगल के माध्यम से कलयुग के अंत को समझ सकते हैं बहुत ही आसानी से। चलिए देखते हैं कैसे। देखिए ये हमारा अर्थ है, पूरा ये अर्थ है। अर्थ पर 70% वाटर है, 70%, और 30% लैंड है, मतलब 30%। ये जो वाटर है ना पूरा 70% है इस पर, और 30% केवल ओनली लैंड है, जगह है। अब देखिए ये जो है इसका पार्ट, ये हमने पूरा सेपरेट पार्ट यहाँ का पूरा यहाँ पे उठा के रख दिया। अब आपको पता है कोई भी चीज़ होती है वो अपने आप में 100% होती है, तो ये जो है लैंड ये पूरा अपने आप में 100% है, ये खुद में अपने आप में 100% है। और अगर इस पूरे अर्थ की बात करें तो उसमें 30% लैंड है। तो अब देखिए इस लैंड पर कौन रहता है, जंगल, जंगल होते हैं, इंसान रहता है, जानवर रहते हैं, और उस पर घर बनाते हैं अपन, और महल रहता है, और एसेट्रा बहुत सी चीज़ें होती हैं इस 100% लैंड पर। अब ये जो यहाँ पे चार पॉइंट्स हैं इनको हम बारीकी से अब समझने जा रहे हैं। अब देखिए सतयुग जो था 17,280 सालों का, उस टाइम पर तो जंगल 100% था। सतयुग खत्म होते होते जंगल 90% बचा, ठीक है। लोग घर खेती करने लगे ज़मीन पर, ठीक है। अब बात आती है त्रेता युग। त्रेता युग आया 12,960 सालों का, उस टाइम पर जंगल 90% था, मतलब 90% यहाँ पे छोड़ा तो यहाँ पर था 90% इनको मिला, मतलब त्रेता युग को 90% था। तो त्रेता युग खत्म होते होते 80% जंगल बचा। लोगों ने महल, व्यापार, नगर, राज्य बनाने लगे और बहुत सी एक्टिविटी और गतिविधि होने लगी इस पर, लैंड पर, ठीक है। यहाँ पर 80% बचा जंगल। अब उसके बाद द्वापर युग आया। द्वापर युग में 8640 साल होते हैं। अब द्वापर युग में 80% जंगल था, लेकिन जब द्वापर युग खत्म हुआ तो ख़त्म होते होते 60% जंगल बचा। लोगों ने शहर, देश, क्षेत्र, विकास और बहुत सी गतिविधियां होने लगी इस पर। तो यहाँ पर जो था द्वापर युग में 60% जंगल बचा।
उसके बाद आया कलयुग। कलयुग का अवधि है 4320 सालों का। तो उस टाइम पे इनको कलयुग को मिला 60% जंगल मिला था, ठीक है। अब उसमें से 34% जंगल बचा है आज, चौंतीस परसेंट, थर्टी फोर परसेंट जंगल बचा है और आज 4321 चल रहा है। और हम विस्तार से जानते हैं कि 34% बचा, 60% में से कब कितना यहाँ पे जंगल है, कैसे काटा गया, कैसे ख़त्म हुआ और 34% में से आगे कितना बचेगा, चलिए हम विस्तार से जानते हैं। कलयुग के स्टार्टिंग में 60% जंगल था। 60% जंगल से 54% जंगल बचा 1950 में। देखिए 1950 में 54% हमारा जंगल बचा टोटल 100% में से। अब यहाँ पर 18% कवर कर ली लैंड की, जो धरती की जगह है, पीपल मतलब पीपल ने खेती करना स्टार्ट कर दिया और जानवर पालने और कंपनी और टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ये सब डेवलपमेंट होने लगा। तो 18% पूरा लैंड लोगों ने कवर कर लिया। और ग्लेशियर ने 10%, ग्लेशियर मतलब बर्फ़, और डेजर्ट रेगिस्तान बंजर ज़मीन, उनने 18% कवर कर लिया। अब बात आती है 2020 की। 2020 में आज हमारा 34% जंगल बचा है 100% में से 34%, और 38% हमने कवर कर ली है। हमने खेती करना और बिल्डिंग बनाना, अपार्टमेंट बनाना, स्कूल, मॉल्स और हॉस्पिटल्स और जानवर पालना, तो हमारा 38% हमने कवर कर ली है उस 100% में से, मतलब 38% लैंड हमने कवर अप कर ली है। और 10% हमारे ग्लेशियर जो कि बर्फ़ हैं वो हैं ही, और 18% जो कि बंजर ज़मीन रेगिस्तान ने कवर किया है। ओके, अब सन 2050 मतलब 2050 में 23% हमारा जंगल बचने वाला है 100% में से, क्योंकि आज 34% है और आने वाले दो हज़ार पच-, मतलब 2050 में 23% बचेगा और 52% हम कवर कर चुके होंगे। मतलब हम जानवर पालेंगे वहाँ पे और हम खुद रहेंगे और buildings, mall, hospital, textile company, industry, factories, बहुत सारा जो डेवलपमेंट होगा वो उसमें हम 52% हम अपनी मतलब ये जो धरती का लैंड है उसमें हम 52% कवर कर लेंगे। और 0.7 ग्लेशियर्स होंगे, मतलब 10% यहाँ है तो जाहिर सी बात है वो पिघलेगा, तो 7% बचेगा और जो पिघलेगा वो पानी बन जाएगा, तो 7% बचेगा। और बंजर ज़मीन डेजर्ट है जो वो 18% ही रहेगी, क्योंकि जो बंजर रेगिस्तान है वो पूरा कवर किए हैं लेकिन वहाँ पर कुछ डेवलपमेंट हो नहीं हो सकता, तो वो 18% ही सेम रहेगा। अब हीट टेम्परेचर की बात करें तो 39 डिग्री सेल्सियस था हाई, उतना मतलब हाई जाता था 1950 में 39 डिग्री सेल्सियस। अब सन 2020 की बात करें तो आज हमारा 51 डिग्री सेल्सियस हाई चला जाता है हीट टेम्परेचर, जो आज का तापमान है। और 2050 में 60 डिग्री सेल्सियस जाने वाला है हाई टेम्परेचर। और ये अभी अनुमान से, मतलब ये अभी अनुमान है, इससे और भी आगे जा सकता है। और जनसंख्या की बात करें तो 257 करोड़ थी वर्ल्ड की पॉपुलेशन, मतलब पूरा वर्ल्ड में हम लोग कितने थे 257 करोड़ ओनली 1950 में। आज की बात करें 2020 में तो 800 करोड़ हैं टोटल वर्ल्ड में लोग, लोग औरतें, मतलब पूरा इंसान मिला के हम 800 करोड़ हैं केवल इंसान, और जानवर भी होंगे इसमें।
जानवर अलग होंगे। हम 2050 की बात करें तो 2050 में 1050 करोड़ वर्ल्ड की पॉपुलेशन होगी, मतलब इतने इंसान यहाँ पे डेवलपमेंट हो जाएगा और इतने लोग यहाँ पर जनसंख्या हो जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं 2050 तक धरती पर 1050 करोड़ लोग होंगे। ठीक है, बात आती है तो जानवर भी ज़्यादा होंगे आज की मात्रा में, मतलब आज की तुलना में और ज़्यादा होंगे, घर भी ज़्यादा होंगे आज की तुलना में, गाड़ियाँ भी ज़्यादा होंगी आज की तुलना में, रोड भी ज़्यादा होंगे आज की तुलना में, और हॉस्पिटल, स्कूल्स ये सब भी जगह कवर करेंगे। मतलब इंसान, जानवर, घर, गाड़ी, hospital, building, factory, mall, company, ये सब जगह कवर कर लेंगे। और आज जो चौंतीस परसेंट जंगल है, चौंतीस परसेंट जंगल है, ठीक है, उसी को ही तो नष्ट करेंगे लोग, और मतलब उसको नष्ट करेंगे और उसके बाद जगह निकालेंगे और फिर वहाँ पर मतलब ये सभी चीज़ बनाएंगे। क्योंकि 1950 में जंगल 54% था, 1950 में 54% था, ठीक है, पूरी पृथ्वी पर 54% था, तो अब बचा है कितना, 34% जंगल बचा है, मतलब 70 सालों में 20% की गिरावट आई है। तो जाहिर सी बात है 2050 में जंगल 23% बचेगा, 23%, ये 23% बचेगा पूरी धरती पर, ठीक है, पूरी धरती पर मतलब 23% बचेगा, मतलब 11% की गिरावट होने वाली है आने वाले सालों में, मतलब 11% की गिरावट होने वाली है। और अगर जंगल, जंगल ये देख रहे हैं आप 34% है, 34% से मतलब यहाँ पे 30% आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 30% से एक परसेंटेज भी कम हुआ तो इंसानों का जीवन अर्थ पर नहीं चल पाएगा। 30% जंगल ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं कर सकेगा 900 करोड़, 1050 करोड़ इंसानों की, और जाहिर सी बात है और जानवर भी बहुत सारे होंगे, तो उसे ग्रह पर, दूसरे ग्रह पर जाना होगा रहने को, क्योंकि साइंटिस्ट को पता है अर्थ पर तबाही होने वाली है आने वाले सालों में, इसीलिए मून पर और मार्स पर जीवन सर्च कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को और हाई टेम्परेचर को कंट्रोल करना, कंट्रोल करना अब पूरी तरह असंभव है, क्योंकि ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा चीज़ों की डिमांड होगी, और अब जंगल नष्ट होने से और उसे रोक पाना किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि इंसान अब खपत करना नहीं छोड़ सकता, उसे धरती की चीज़ों की खपत करना ही है, चाहे खरीद कर या मुफ्त में। उसे धरती के साथ शोषण और बलात्कार करना ही है। यहाँ बलात्कार का मतलब ज़बरदस्ती और बल प्रयोग करके धरती की चीज़ों को नष्ट करना ही है। आपने पूरी प्रकृति मिटा दी, पूरे करोड़ों जानवर की प्रजाति मिटा दी, पूरा समुद्र जल खराब कर दिया, पूरी हवा खराब कर दी, पूरी ज़मीन खराब कर दी कचड़े से, पूरे पहाड़ नष्ट कर दिए, पूरा वायुमंडल खराब कर दिया। धरती को आप चूस रहे हो कोयला, तेल, लोहा, मिनरल्स, कच्चा धातु निकाल कर जंगल को हर नो हर रोज़ नष्ट करते जा रहे हो। क्या ये बलात्कार शोषण नहीं है धरती का?
इसलिए मैंने प्रूफ किया है पिछली वीडियो में और इस वीडियो में, कलयुग ख़त्म हो चुका है टोटली, पूरी तरह से। यह समय युग परिवर्तन का समय चल रहा है। हम सबका अंतकाल चल रहा है, किसी का महामारी से, किसी का दुर्घटना से, किसी का भूकंप से, किसी का बाढ़ से, किसी का आग से, किसी का बिजली से, किसी का सामाजिक हादसों से। हमारे पास केवल पंद्रह साल हैं, आने वाले पंद्रह साल। सो आप वह करिए जो मैं कह रहा हूँ। देखिए, आपको अब से ना अच्छा खाना है ना पीना है, मतलब non veg, junk food, drinking, smoking, ना अच्छा पहनना है, ना अच्छा एंजॉयमेंट करना है, ना स्टेटस मेंटेन करना है, ना पार्टी फंक्शन करना है, ना पैसे को इम्पोर्टेंस देनी है, ना लग्जीरियस लाइफ जीना है, ना घर, गाड़ी, मोबाइल बदलना है। इन सब चीज़ों को इम्पोर्टेंस और प्राथमिकता नहीं देनी है, बिल्कुल भी नहीं। आपको केवल अब से तीन चीज़ करना है, केवल तीन चीज़। पैसा है तो समाज की सेवा करें। जी हाँ, पैसा है तो समाज की सेवा करें, कुपोषण व्यक्तियों की, गरीबों की, जानवरों की, अपंग व्यक्तियों की, असहाय इंसानों की, इन सब की आप सेवा कर सकते हैं। दूसरा, पैसा नहीं है तो माता पिता की, सास ससुर की सेवा करें। जी हाँ, आपके ऊपर जो कर्ज है माता पिता का, उससे सेवा करके आप चुका दें। अब से आप सास ससुर की सेवा को ही अपना कर्म और अपना धर्म समझें। जी हाँ। तीसरा है, पैसा और माता पिता दोनों नहीं है तो, पैसा और माता पिता दोनों नहीं है तो भगवान की सेवा करें, भक्ति करें, बिना इच्छा, मतलब बिना इच्छा के, निस्वार्थ भाव के, आपके अंदर कोई इच्छा ना हो, कोई मतलब आपके अंदर स्वार्थ ना हो, जैसे मीरा और प्रहलाद के जैसे भक्ति आप कर सकते हैं। इन तीन चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ कर लो, आपकी आत्मा शुद्ध हो जाएगी, इन तीन चीज़ में से एक भी, क्योंकि हम धरती पर आत्मा शुद्धि के लिए ही जन्म लेते हैं और आप शुद्ध आत्मा के साथ दूसरे जन्म में अच्छी जगह पैदा होगे डेफिनेटली। अगर आप इन तीन में से कोई भी नहीं करोगे, कोई भी एक चीज़ नहीं करोगे, तो ये लिखा है और ये प्रूफ हुआ है और आप अपने चारों ओर देख सकते हैं, आप पैदा होगे किसी गंदी बस्ती में, किसी आदिवासी क्षेत्र में, किसी सूखे क्षेत्र में, किसी भुखमरी क्षेत्र में, किसी अकाल क्षेत्र में, किसी बीमारी के साथ पैदा होगे या विकलांग पैदा होगे, या किसी बुरी जगह पर जैसे मांस काटने वाले के यहाँ पैदा होगे, गटर गंदे नाले साफ़ करने वाले के यहाँ पैदा होगे, या और भी बेकार जगह, बेकार माहौल के साथ या बेकार काम के साथ आप पैदा होगे। लोग कहते हैं जन्म हमारे हाथ में नहीं होता, कर्म हमारे हाथ में होता है। मैं कहता हूँ बिल्कुल गलत है। देखिए, जन्म भी हमारे हाथ में होता है अगर हम अच्छे कर्म करें तो। जन्म भी हमारे हाथ में होता है अगर हम अच्छे कर्म करें तो। डेफिनेटली हर एक कर्म का परिणाम मिलता ही है, आज नहीं तो कल या अगले दूसरे जन्म में। एग्जाम्पल के लिए आप अपने चारों ओर देखिए, नज़र घुमाइए ज़रा। करण अडानी, सारा अली खान, आकाश अंबानी, दिव्या महिंद्रा, जय कोटक, ईशा अंबानी, अभिषेक बच्चन, अनन्या पांडे, अर्जुन तेंदुलकर, आलिया भट्ट, इरशाद प्रेमजी, तुषार कपूर, कवीन भारती मित्तल, वरुण धवन और रणबीर कपूर। और भी हज़ार नाम हैं, हज़ारों नाम हैं। इन लोगों ने अच्छे कर्म किए होंगे तभी तो अच्छी जगह जन्म लिया है। इन सभी को संघर्ष क्या होता है पता नहीं है, स्ट्रेस की फीलिंग क्या होती है इन्हें बिल्कुल नहीं पता, क्योंकि इन्होंने सोने और चांदी की चम्मच में जन्म जो लिया है। सेम इन्हीं की एज के, इन्हीं की उम्र के कुछ लोग भीख मांग रहे हैं, कुछ लोग मजदूरी कर रहे हैं, कुछ फुटपाथ पर सो रहे हैं, कुछ स्वास्थ्य से लड़ रहे हैं, कुछ का शोषण हो रहा है दूसरों के द्वारा। यह सब अपने कर्मों का ही तो फल है जो इंसान धरती पर भोग रहा है। कोई लग्जीरियस लाइफ जी रहा है तो कोई बेरोजगारी और मजदूरी से लड़ रहा है। अब तक की सबसे बड़ी खोज, अब तक की सबसे बड़ी खोज ये है कि इंसान सिर्फ अपना नज़रिया बदलकर भविष्य और दूसरा जन्म बदल सकता है। यस, ये प्रूव हो चुका है। सब कुछ उसके हाथ में होता है, कर्म करना उसके हाथ में होता है, अच्छा जन्म पाना उसके हाथ में होता है। जो मैंने तीन रास्ते बताए अच्छे कर्म करने के लिए इसके पहले। जब महाभारत में अर्जुन लड़ने की शक्ति नहीं जुटा पा रहा था, तब कृष्ण ने कहा, मैं परब्रह्म हूँ, मैं काल हूँ, मैं महाकाल हूँ, मैं सूर्य हूँ, मैं दुनिया का संचालक भी हूँ, मैं नष्ट भी करता हूँ और दुनिया को दोबारा बनाता भी मैं ही हूँ। अर्जुन कृष्ण का ब्रह्मांड रूप देख रहा था। कृष्ण के कई सिर, हर सिर में हर देवी देवता का चेहरा। अर्जुन बोला, क्या मैं वास्तविकता देख रहा हूँ? कृष्ण ने कहा, हाँ, काल का जो चेहरा देख रहे हो मुझ में, वह इस युद्ध का काल है। अगर तुम कौरवों से नहीं लड़ोगे तो काल लड़ेगा, काल सबको मार देगा। इसलिए तुम अपना कर्म करो। तुम यह सोचो, यह धर्म का काम करने जा रहे हो। जो तुम अपना कर्म कर रहे हो वह धर्म के हित के लिए है और वही है धर्म। इसलिए अपना काम करते रहो, पीछे मत हटो। इसलिए आप भी अपना कर्म करते रहें, पीछे नहीं हटें। सोचिए, अगर कृष्ण अर्जुन को बता देते कि तुम्हारे बेटे अभिमन्यु की मृत्यु होगी युद्ध में, इस युद्ध का परिणाम तुम्हारे पुत्रों की हत्या होगी, तो अर्जुन पीछे हट जाता, वह युद्ध नहीं करता। अर्जुन अपना कर्म बिल्कुल नहीं करता, अपने कर्म को फॉलो नहीं करता। फिर वह कहता, मैं क्यों करूँ युद्ध कृष्ण जब मेरे बच्चों की मृत्यु होगी इस युद्ध के परिणाम से? मैं क्यों करूँ युद्ध जब मेरा वंश खत्म हो जाएगा? वह अपना कर्म नहीं करता, युद्ध से भाग जाता। ऐसे ही अगर भगवान हमको बता दे हमारा फ्यूचर, हमारे, हमारा आने वाला कल, या मैं आपको बता दूं कल क्या होने वाला है, कल किसकी मृत्यु होने वाली है, कल मेरे घर या रिश्तेदार में क्या कुछ गलत होने वाला है, तो जाहिर सी बात है मैं सावधान हो जाऊंगा। मैं वह नहीं करूंगा जो मुझे शुरू करना है या जो मैंने डिसाइड किया है फ्यूचर के लिए।
तो इसीलिए हम सबको यह जानना ज़रूरी है कि युग परिवर्तन का समय चल रहा है। कुछ लोग काल के मुंह में चले गए हैं महामारी से, और आने वाले समय में 90% लोगों को लाइन 90% जो पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड की, उनका जाना तय है मृत्यु के मुंह में वर्ल्ड वॉर थ्री से। बस आपको अपना कर्म मतलब काम करते जाना है, लेकिन अपने कर्मों में थोड़ा सा चेंजेस करिए। आपका कर्म, आपका कर्म है ना जो धर्म से जुड़ा हुआ होना चाहिए। मतलब जो आपका कर्म है, जो आपका काम है, वो धर्म से रिलेटेड होना चाहिए। धर्म के विरुद्ध आपका कर्म नहीं होना चाहिए। मतलब जो भी आप काम कर रहे हो उसमें धर्म के विरुद्ध, धर्म के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए आपका कर्म। आपको केवल अपनी फैमिली मेम्बर्स, रिश्तेदार और समाज की सेवा करनी है। माता-पिता की सेवा करें, ठीक है, उनका हर एक काम करें, उन्हें अपना समय दें, उन्हें ज़्यादा प्राथमिकता दें, हर काम छोड़कर उनका काम पहले करें। आप पैसे को इकट्ठा ना करें, पैसे को प्राथमिकता ना दें, स्टेटस को तवज्जो ना दें, ठाट बाट को तवज्जो ना दें। और क्योंकि यह सब चीज़ें आपके साथ नहीं जाएंगी, आपके साथ आपका कर्म जाएगा। कर्म जैसा होगा वैसा जन्म आपको मिलेगा दूसरे जन्म में। जन्म अच्छी अवस्था में होगा या बुरी अवस्था में, यह आपके आज के कर्मों पर निर्भर करता है। एक अच्छी बात बताना चाहूँगा वैज्ञानिकों के लिए, लाइफ किसी और प्लानिट पर है ही नहीं। जी हाँ, सही सुना आपने। अगर होती तो रावण वह ग्रह मांग लेता। उसने वह सब कुछ मांगा ब्रह्मदेव से जो धरती पर था और धरती से बाहर ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में। उसने शनि ग्रह, सैटर्न प्लानिट को बंदी बनाकर रखा। धन के देवता कुबेर देवता उसके पास थे। जेट हेलीकॉप्टर मन की गति से चलने वाले पूरे हवाई जहाज उसके पास थे। उसके पास हर एक चीज़ थी दुनिया की। उसका राज धरती पर, आकाश पर, पाताल में। और पाताल मतलब धरती के नीचे और आकाश मतलब यूनिवर्स, ब्रह्मांड में उसका राज हर जगह था। इसका मतलब इन सब चीज़ों के अलावा और कुछ नहीं है, और कहीं जीवन नहीं है किसी भी प्लानिट पर। अगर होता तो रावण मार्स और मून पर जीवन शुरू करता। इसीलिए उसे भी पता था कि जीवन केवल पृथ्वी पर है और कहीं नहीं है। देखिए, लाइफ और किसी ग्रह पर है ही नहीं, आप मानो या ना मानो। हमारे वेद ग्रंथ, पुराण और पुराना युग बहुत एडवांस था। वे लोग भी केवल अर्थ पर रहते थे और अर्थ पर रहे। अर्थ की ज़मीन पर बैठकर पूरा ब्रह्मांड, यूनिवर्स घूम लेते थे। तो आपके पास केवल एक ही उम्मीद है, अर्थ। और अर्थ पर भी अब पंद्रह साल बचे हैं। कलयुग खत्म हो चुका है, युग परिवर्तन का समय चल रहा है। World war three, world war जो थ्री आने वाला है, सबसे बड़ा रोल प्ले करेगा इंसानों के अंत के लिए। दूसरा, प्रकृति मतलब नेचर धरती पर और मौसम में प्रलय का रूप दिखाएगी। इसलिए आप कुछ पुण्य कमा लो, अच्छे कर्म करके, वहीं आपकी सफलता होगी और आपके जीवन सफल होने का प्रारब्ध होगा। धन्यवाद।